नमस्कार दोस्तों, अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और आपने Basic Maths को अपना एग्जाम भर रखा है और 2021 के लिए आप एग्जाम के लिए तैयार हो चुके हैं, बस्ता पैक आपने कर लिया है, बिल्कुल अब आपको लग रहा है कि टू द डायरेक्शनल स्टडी करना है, अब आपको ये लग रहा है कि जो एग्जाम से रिलेटेड है, जो एग्जाम में आना है, सिर्फ उसी में ध्यान देना है, उसी में फोकस करना है। अभी तक जो पढ़ा, जैसे पढ़ा, घंटों पढ़ा, वो सब ठीक है, वो नॉलेज के लिए पढ़ा, काफी ठीक है, बढ़िया नॉलेज हो गई गेन। अब मार्क्स गेन करने की स्टाइल के लिए अगर आप अपनी कमर कस चुके हैं तो डेफिनेटली ये वीडियो बेहतरीन है आपके लिए। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भाई थर्ड चैप्टर में से सिर्फ और सिर्फ कौन से दो सवालों ने वहां पर फंसना है अगर आप बेसिक मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं, तो चलिए शुरू करते हैं Bhaskar sir का तुक्का जो हमेशा निशाने पर बैठता है। याद रखिए ये तुक्का बनाया जाता है डेढ़ सौ, दो सौ ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा टीचरों के डिस्कशन के बाद। कोई एक पर्टिकुलर वे नहीं है, किसी एक की राय नहीं होती है। जब एक डिस्कशन हो जाता है, पूरा सिलेबस पूरा मटेरियल के अकॉर्डिंग हम एक डिस्कस कर लेते हैं, तो उसके बाद हम यहाँ पर इस तुक्के को पब्लिश करते हैं। तो चलिए चालू करता हूं और यहां पर मैं बात करूंगा कि आजकल जो आपका कोर्स है उसमें एक केस स्टडी से रिलेटेड दो आपको वहां पर सम और दिए जाएंगे। तो वो जो केस स्टडी से रिलेटेड है उस पर बहुत बारीकी से हम सारे टीचर एनालाइज कर रहे हैं, क्योंकि भाई पहली बात तो इन्होंने एक नया टॉपिक लगाया है केस स्टडी, दूसरी बात यह है कि उसके वो दो सवाल वहां पर देने की कोशिश करेंगे, या उन्होंने कह दिया है सिलेबस के अकॉर्डिंग तो अभी ये चल रहा है कि भाई दो देंगे, दो के अंदर पांच पांच होंगे और पांच में से एक की चॉइस होगी, यानी आपको चार चार करने, यानी आठ नंबर का आपके केस स्टडी बनेगा। बात यह है कि भाई केस स्टडी में कौन सा फंसेगा ये भी देखना है, और चैप्टर थ्री इस लिहाज से काफी बढ़िया चैप्टर है कि वो केस स्टडी में अपने आप को फिट बैठाता है। लेकिन फिर भी जो मैं आपको बताऊंगा कि भाई कुछ भी नए सवाल के बारे में बोलना एक जल्दीबाजी होती है, तो इसमें डिस्कशन बहुत जबरदस्त तरीके से हम सारे टीचरों का हमारे फेसबुक ग्रुप में चल रहा है, और इसके बारे में जो हमारी एक वीडियो आएगी जिसमें हम यही बोल देंगे ये वाला आएगा, वो तो आपको फिर जनवरी के तक उसमें देखना है। और बाकी अभी जो आपको चैप्टर थ्री में से दो सवाल आने वो आपने मैं यहां पर बताता हूं। और उससे पहले आपने देखना है कि चैप्टर थ्री, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री और चैप्टर फोर ये और चैप्टर फाइव, ये तीनों के तीनों जो चैप्टर हैं आपके, ये कहलाते हैं आपके एल्जेब्रा। अब आपके एल्जेब्रा में सरकार ने इसका डिसाइड करा इस बार, ncert बोर्ड ने, CBSE board ने सॉरी, आपको डिसाइड करा है ट्वेंटी मार्क्स कि भाई सरकार ने कहा इसको मिलेगा बीस नंबर का मानेंगे, बीस नंबर का मानेंगे कितने चैप्टर, एक दो तीन चार, चार चैप्टर को बीस नंबर का बेसिक का पेपर, जुगाड़ लगाना बहुत आसान है। अब इसमें कोई भी टकला टीचर आराम से बता सकता है कौन सा वाला आएगा।
मतलब नया टीचर तो अब भी वही हाल करेगा कि भैया ये ले आओ, वो ले आओ, वो ले आओ, ये ले आओ, ये ले आओ, रात को वो ले आओ, वो नहीं। अब इसमें बहुत आसान है भाई, एक चैप्टर आपका पांच नंबर का बैठ रहा है और उसमें से केस स्टडी फंस गई ना, तो फिर उस हिसाब से तो वो चैप्टर वैसे ही फ्री का बैठ गया। तो ऐसी कंडीशन में मैं थर्ड चैप्टर में आपको ज्यादा ना बताकर गिने चुने कुछ ऐसे सवाल बताऊंगा जिन्हें आपने करके जाना है। बस वही सवाल वहां पर आपको हूबहू मिलते जुलते मिलेंगे। अब हूबहू मिलते जुलते कैसे होते हैं? देखो छोटे बच्चों, आप ध्यान रखो कि टाइप के होते हैं। जैसे जिस टाइप के मैं सवाल बोलूंगा, अगर वहां दो लिखा है मैंने तो वो सर जी तीन लिखेंगे, बस इतना होगा, इससे ज्यादा कोई अंतर को नहीं मिलना। चलिए चलते शुरू करते। देखिए भाइयों, एक बेसिक मैथमेटिक्स में जो सबसे ज्यादा हम सारे टीचरों का मतलब 150 टीचर्स प्लस है हमारे इसमें जो फेसबुक ग्रुप है, और उसमें वो बढ़ते भी रहते घटते भी रहते, कुछ परेशानों के भाग जाते और कुछ आते रहते नए नए। तो उसमें 150 से ज्यादा मैथमेटिक्स टीचरों का जो बहुत सारे ने अपनी प्रोफाइल में इस तरह से लिखा हुआ है कि वो एक रेप्यूटेड स्कूल में, और कुछ को मैं पर्सनली जानता हूँ। तो डेफिनेटली ये ग्रुप ने एक डिस्कस करा है कि अगर आप बेसिक के स्टूडेंट हो और 2021 के लिए CBSE बोर्ड के लिए एग्जाम देने के लिए आपने कमर कस ली है, तो आप इस सवाल को भूलना नहीं। अब ये हो सकता है, ये बात फिर भी आप याद रखेंगे। देखिए यहां पेंसिल लिखा है ना, वो संतरे भी लिख सकते हैं, टमाटर भी लिख सकते हैं, वो बैगन भी लिख सकते हैं, मूली भी लिख सकते हैं, उनका मन है। तो आप ये नहीं सोचिएगा कि आपको यहाँ पेंसिल ही लिखी मिलेगी, ये थोड़ा सा आपने सोचना है। और ये रोमिला जरूरी नहीं कि रोमिला मिले, पोमिला मिले, गोमिला मिले, कुछ भी नाम मिले, है ना, या फिर ये दो पेंसिल की जगह सौ पेंसिल। तो इसलिए भाई मेरे कहने का मतलब है, जिन भी सर जी के दर्शन आप ट्यूशन में डेली करते हैं ना, या ऑनलाइन पढ़ रहे हैं जिन भी सर जी से आप, या जहां पे भी जा रहे हैं ऑफलाइन, तो ऐसे कंडीशन में आपको इस टाइप का एक क्वेश्चन मिलना है। अब जब मैं बोल चुका हूं कि इस टाइप का एक क्वेश्चन मिलना है बेसिक में, तो आपको इस टाइप का पांच छह टाइप, मतलब कभी बदल लो, जैसे दो पेंसिल लिखा है पांच पेंसिल लिख लो, तीन इरेजर लिखा है दस संतरे लिख लो, कुछ भी लिख लो। इस टाइप में थोड़ा सा प्रैक्टिस करके जाना है। और इस टाइप का एक सवाल आने के 99% हमारे चांस बन रहे हैं। हम लोगों ने इस ऐसे सवाल में थर्ड चैप्टर से 20 बार डिस्कस कर लिया, बीसों बार हमारे जितने टीचर हैं सबके नीचे एक ही कमेंट आते हैं कि बेसिक के लिए ये गोल्डन चीज है। 2021 में इसको आप गोल्डन चीज मानो, इसमें स्टार लगाओ चार पांच और इसको करके जाना भाई पक्का, ठीक है। वैसे ही सवाल जो मैंने आपको ऊपर बताया था, अगर आप कहते हैं कि सर जी कहां से करेंगे बदल के, तो 3.1 में भी ये रहा सेकंड और थर्ड। देखो उसमें रोमिला थी, इसमें कोच है, है ना, बदल दिया ना। उसमें एक संतरा दो संतरा था, इसमें तीन बैट है, छह बॉल है। ऐसे इसमें देखो नीचे वाले में दो किलो एप्पल है तो एक किलो ग्रेप्स है। तो आपने जो मैंने वो पैटर्न बोला है उस पैटर्न को नहीं छोड़ना, आपके सर जी चाहे का ये वाला नहीं आएगा तो भी कहना कोई नहीं सर जी झूठी मुट्ठी सीख लूं, झूठी मुट्ठी सीख लेना। तो देखो सीखना जरूर इस वाले को, क्योंकि ये टॉप मोस्ट की कैटेगरी में चल रहा है। जैसे आप देखते हो ना सॉन्ग देखते हो तो टॉप टेन में कौन चल रहा है, ऐसे हमारे मैथ्स में टॉप टेन में कौन चल रहा है। तो 3.1 में टॉप टेन में पहला सवाल है ये, जिसको वहां पर इस बार 2021 CBSE board class 10th basic mathematics में छप के दिखा। एक्सरसाइज 3.2 और एक्सरसाइज 3.2 की बात करूं तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी प्यारी बहनों, देखो इसमें आपको ये वो जो एक वो पेंसिल पेन है उसको तो छोड़ना नहीं, मतलब इसको तो कसम खा लो इसे छोड़ना नहीं हमने, चाहे कुछ भी हो जाए। तो पेंसिल पेन कहीं पे भी दिखा मिले वो वाला तो जरूर कर लेना। अच्छा, एक कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट में बहुत ज्यादा हमारा डिस्कशन हो रहा है, मैं आपको ये मिल गया मिल गया कंसिस्टेंट एंड इनकंसिस्टेंट इस तरह का ये वाला जो है एक बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा ये रनवे पे चल रहा है, बहुत ही ज्यादा कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट, तो आपने इसको जरूर लेके चलना है और एक ग्राफ बना लेना है नंबर फोर का, केवल एक ग्राफ इनफ है, बाकी आपके लिए नहीं है। और यहां पर हालांकि डिस्कस किया गया लेकिन बहुत ही कम टीचरों ने अपनी राय दी है कि भाई नंबर सिक्स में आप एक स्टार लगा लो, फाइव स्टार तो मैं इसमें कौन ही लगा रहा, आप इसमें एक स्टार लगा लो, सिर्फ एक स्टार। तो एक स्टार का मतलब कि मन करे देख लेना, अगर नहीं मन करे कुछ ज्यादा ही बिजी रहते हो तो छोड़ो, कोई बात नहीं, ऐसी कोई टेंशन नहीं है। लगभग इसके आने के चांस बेसिक में नहीं के बराबर। यहाँ पर एक्सरसाइज 3.3 में केवल बेसिक मैथमेटिक्स वालों ने पहले सवाल को देखना है, संख्या थोड़ी सी बदलनी है और बाकी सारे छोड़ देने। और इसके अलावा सेकंड को देखना है, सेकंड में मैंने दो स्टार बनाए हैं। अगर आप थर्ड में जाते हैं तो थर्ड में यहां पर मैं आपको एक सवाल बताऊंगा, ये रहा coach of a cricket team, फिर से वही सात बैट छह बॉल अड़तीस सौ रुपए। इस टाइप का सवाल कौन ही छोड़ना इस बार, मतलब सबका पैटर्न ठीक है, वही है जो मैंने आपको शुरू में एक सवाल बताया था कि सारों को ऐसे ही करना है, सारा का सारा वही चलना है, लेकिन ध्यान रखिए बहुत ही आसान है। और एक जो 50% टीचरों ने ये बोला है कि फ्रैक्शन वाला ऑप्शन बेसिक में हो सकता है, वैसे 99% हमारा तुक्का उसी सवाल के लिए बैठ रहा है बार बार, जो संतरे के बैट बॉल वाला है, संतरे बैट बॉल ही होने इस बार सारे, लेकिन फिर भी नंबर फाइव को देख लेना थोड़ा बहुत सा, मतलब ज्यादा टेंशन के साथ नहीं। यहां पर भी जैसे मैं आपको इस एक्सरसाइज में बता रहा हूं, पेज नंबर 57 में सेकंड का केवल पहला फ्रैक्शन वाला जिसको दो स्टार के लिए हमने लेके चले हुए कि भाई इसमें बेसिक मैथमेटिक्स वालों ने, I repeat मैं केवल बेसिक मैथमेटिक्स 2021 की बात कर रहा हूं, तो उनको इसको फ्रैक्शन वाले सवाल को और बैट बॉल वाले सवाल को, बैट बॉल वाला सवाल टॉप वन में चल रहा है, फ्रैक्शन वाला सवाल टॉप टू में चल रहा है। फिर भी अगर आप ज्यादा बिजी हो तो केवल टॉप वन वाला कर लो, टॉप टू वाला भी छोड़ दो, बस पूरा भरोसा रखो, कोई ऐसी बात नहीं है। मतलब बाकी जो रब की मर्जी वो सबकी मर्जी होती है, लेकिन देखिए रब की मर्जी भी वही होती है जो डेढ़ सौ टीचरों की मर्जी होगी। जो डेढ़ सौ मैथ्स के टीचर बिल्कुल टकले, मुंह में दांत नहीं है, उनका भी तो अपना एक नजरिया है। तो डेफिनेटली जो फर्स्ट है, सेकंड का फर्स्ट, इसको भी आपने थोड़ा सा देख लेना। यस सर, अब आ जाइए आप एग्जाम्पल नंबर 15 जो कि टॉप मोस्ट में यहाँ पर चैप्टर नंबर 3 से दूसरा सवाल है टॉप मोस्ट में। टॉप मोस्ट में पहला वही है जो संतरे और बैगन वाला है, और दूसरा यहाँ पर जो ये एग्जाम्पल नंबर 15 और एग्जाम्पल नंबर 16 है, ये टॉप मोस्ट में बेसिक के लिए अभी चल रहा है। 2021 की दौड़ है ये, याद रखिए किसी और ईयर के लिए आप इसे यूज नहीं कर सकते। 2021 में जो Basic Maths में टॉप मोस्ट की दौड़ चल रहा है वो है कि भाई के का सॉल्यूशन यूनिक किसके लिए होगा या मैनी सॉल्यूशन के लिए होगा। टॉप मोस्ट में, I repeat कि टॉप मोस्ट में अगर अभी कोई चल रहा है तो दो क्वेश्चन है, एक तो बैगन टमाटर जो बैट बॉल वाला है जो मैंने ऊपर शुरू में ही बता दिया था और उससे रिलेटेड जैसे वो बन रहे थे बहुत सारे, और इसी अलावा जो दूसरा चल रहा है वो मैंने अभी अभी आपको बताया जिसमें आपको वो के की वैल्यूज निकालने के लिए, ए की वैल्यूज निकालने के लिए, बी की वैल्यूज निकालने के लिए बोलेगा। जैसे कि यहाँ पर भी इनफाइनाइटली नंबर ऑफ सॉल्यूशन है, ए और बी की वैल्यूज को फाइंड करो। ये टॉप मोस्ट में, टॉप 10 में, टॉप 10 में चल रहा है ये सवाल। अगर आप किसी भी टीचर से अपने मोहल्ले के जिनके मुंह में दांत कम होने चाहिए और सर में बाल लगभग ना हो तो बढ़िया है, मतलब अगर सर जी पूरे टकले हो गए ना, बढ़िया है ये सर जी, आपको लगता है कि ये खिसक गए, खिसक गए नहीं, ये बढ़िया सर जी हैं। वो जो यंग सर जी होते हैं ना, वो, अ, बाल वाल सब बचे होते हैं उनके, वो शाहरुख खान जैसे दिखते। भाई कोई भरोसा मत करना, कुछ नहीं आता उनका, याद रखना। मैं अभी एक सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ, एक सिंपल फंडे। हमारे जो सबसे एक्सपीरियंस्ड वाले टीचर हैं, जिनकी राय को हम बहुत गहराई से सुनते हैं, समझते हैं, जिनके डिस्कशन को वैल्यूज दी जाती है हमारे ग्रुप में, उन सर जी के एक भी दांत नहीं है, उनका जबड़ा ही नकली है। तो सोचिए जिनका जबड़ा नकली है उनका इतना एक्सपीरियंस है कि हम टीचर उनकी बात को तवज्जो देते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे भी आप फ्रैक्शन हमारे पास है, फ्रैक्शन में ये वाला सवाल मैंने आपको बोला कि ये टॉप 2 में है। आपका मन ना कर रहा हो, ज़्यादा पढ़ने वाले बच्चे ना हो, ऐसे बच्चे हो जो अन्य गतिविधियों में भी लगे रहते हैं, तो इसको थोड़ा सा देख लेना, ज़्यादा कुछ नहीं। बाकी ये प्लेस ए प्लेस बी आपने कुछ प्लेस नहीं करना है, रेक्टेंगल वेक्टेंगल कुछ नहीं करना। और यहाँ पर आपके पास जैसे ये है सोल्व द पेयर इक्वेशन, यहाँ पर 3.6 और 3.6 की अगर मैं आपसे बात करूँ तो अगर आप बेसिक के बच्चे तो सारा छोड़ सकते हो, जितना मन करे उतना छोड़ लो। फिर भी कहो नहीं सर जी मैं तो बेसिक में भी हूँ लेकिन पढ़ाकू भी हूँ। कई बच्चे ऐसे भी होते हैं क्योंकि मेरे व्हाट्सअप कमेंट में आता है सर जी आपने दो ही बताए, मैंने दो नहीं, मेरे को कम से कम 10 बता दो, तो ठीक है आपके लिए मैंने 2 स्टार यहाँ पे लगा दिया। लेकिन जो बच्चे वैसे हैं हमारी तरह हैं, अच्छे हैं, कम पढ़ना चाहते हैं, तो डेफिनेटली वो बच्चे उसी तरह का ध्यान रखें जो मैंने आपको पहले बोला है कि आपको यहाँ पर सिर्फ फर्स्ट को करके चलना है अगर आप बेसिक हैं। और अगर मैं यहाँ पर सेकंड की बात करूँ तो सेकंड में आपने जो फर्स्ट है, सेकंड का first Ritu can row downward, इसको एक बार देख लेना। वैसे मैं इस पर कोई स्टार नहीं लगा रहा, बेसिक मैथमेटिक्स के लिए मैंने इस पर स्टार लगाई नहीं क्योंकि मेरे किसी भी ग्रुप के टीचर ने इसको प्रिस्क्राइब नहीं करा है। लेकिन एक उड़ती खबर ऐसी भी है कि भाई एक ये स्ट्रीम से रिलेटेड, रेलगाड़ी से रिलेटेड, वो मैं जनवरी तक पूरा आपको क्लियर कर पाऊंगा, तो वहां पर आने के बहुत अधिक चांसेस में आ रहा है, जिसको वो बेसिक में एक अलग हटकर सवाल बनाने की कोशिश करेंगे। 3.7 पे तो कट मार देना, आपने कुछ भी नहीं करना। और अगर आपके टीचर यहाँ पर थर्ड चैप्टर में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड कर देने, करा रहे हैं, समझा रहे हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड आप समझ गए होंगे, तो आपको वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड को नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से इस बार 2021 में कुछ भी आने के चांसेस नहीं बन रहे हैं। अगर अब भी कोई डाउट है और डाउट क्लियर नहीं हुआ है थर्ड चैप्टर में, आपको अब भी लगता है कि भाई कुछ और सवाल आपको बताने चाहिए थे, या कि फिर आपका कोई भी और डाउट है कि नहीं सर जी टॉप थ्री से कौन से, तो टॉप थ्री वही है जो मैंने आपको ऊपर बता रखे, तो आपने वो तीन करने, फिर भी कोई डाउट है तो नंबर मेरा आपको पता है सत्तर ग्यारह चवालीस ग्यारह अठहत्तर, बिल्कुल यही आपने करके जाना है, इसी को आपने सोल्व करना है। यहां पर मैं शेयर करूंगा बिल्कुल एक बात की जो टेंथ क्लास का बच्चा होता है हाईली टैलेंटेड होता है, बहुत ज्यादा बढ़िया दिमाग होता है और क्विक होता है, बहुत क्विक होता है बच्चा। टेंथ क्लास का बच्चा, मैंने आज तक ये नहीं सुना कि टेंथ क्लास में कोई बच्चा नॉर्मल है या वीक है, बहुत तेज एक्शन होता है उसका। अभी कल की बात है, मैंने कहा कि जो हमारे इंस्टीट्यूट में सबसे पहले जवाब देगा मैं उसकी अब भी छुट्टी कर दूंगा। एक बच्चे ने अपना बैग उठाया, खिड़की से बाहर फेंक दिया। मैंने कहा किसने फेंका है बैग? बोला मैंने, और कह रहे सर मेरी छुट्टी हो गई, चले गया। देखो मतलब टैलेंटेड, इतना क्विक टैलेंट भरा होता है इनके अंदर कि अगर थोड़ा सा डायरेक्शन दिया जाए तो 90%, 80% बिल्कुल ना पढ़े ले आते।